हेलो स्टूडेंट, स्टैंडर्ड 8। अभी example-12 हम सेकंड मेथड से करते हैं। ओके, तो example-12 सिंपल मेथड जिसको हम बोलते हैं, सिंपल मेथड। सिंपल मेथड मतलब सिंपल, simple interest वाली मेथड। तो टाइम दिया गया है 6 months, right, half half year 3 बार करेंगे हम, that is equal to six by twelve years, that is equal to, तो सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, तो हाफ ईयर हो जाएगा, राइट। तो फर्स्ट हाफ ईयर के लिए करें, first half year, first half year, right. तो उसके लिए वो रेट दिया गया हमें 10%, R is equal to 10%, right, P is equal to 12,000, N is equal to half year. तो एस आई की क्या फॉर्मूला है, S I is equal to P R N by 100। तो पी है 12,000, आर दिया गया है 10, एन दिया गया है हाफ, राइट, अपॉन 100। तो ये ज़ीरो ज़ीरो कट हो जाएंगे। ओके, तो 10 का हाफ 5 होगा, ट्वेल्व फाइव ज़ा सिक्सटी आएगा, राइट, और एक जीरो लगेगा तो 600 हो जाएगा, राइट। तो simple interest 600 rupees मिलेगा हमें। और therefore A is equal to P plus I, P कितना है 12,000, तो 12,000 प्लस 600, तो 12,600 rupees. This will be principal for second half year, right. It is principal for next half year, right, 6 months, right. तो उसके लिए अभी simple interest फाइंड करते हैं हम। तो I is equal to P कितना हो गया 12,600 into 10 into half, right, upon 100 होगा, राइट, अपॉन में क्या आएगा 100, तो ज़ीरो ज़ीरो कट हो जाएंगे, 10 का हाफ होगा 5, तो 126 फाइव जा कितना होगा 630, Therefore A is equal to P plus I, right. तो one two six double zero plus six thirty, तो कितना मिलेगा हमें, one three two three zero rupees होगा। ये सब जो है उसके अंदर रुपीज़ लिखना ज़रूरी है। ओके, तो principal for third period that is equal to P for third half year, right. तो उसके लिए इंटरेस्ट हम फाइंड करेंगे। Therefore I is equal to one three two three zero R ten into half upon hundred, zero zero cut हो जाएगा तो हाफ बचेगा इधर, तो पॉइंट में आएगा six six one point fifty. तो A is equal to P plus I, तो कितना है one three two three zero, one three two three zero six six one point five, यहाँ पर लाइक डेसिमल करेंगे पॉइंट ज़ीरो, ये प्लस करेंगे तो one three eight, one three eight nine one point five rupees, right. तो आ गया दोनों का सेम आंसर। ओके, तो इसके बाद वाला देखते हैं हम, इसके बाद क्या दिया गया है, think discuss and write. A sum is taken for 1 year at 16% per annum if interest is compounded after every 3 months, right? So how many times will it will interest be charged in 1 year, right? तो यहाँ पर क्या दिया गया है, थिंक डिस्कस एंड राइट, बराबर, थिंक डिस्कस एंड राइट ये कर रहे हैं। आर दिया गया है 16% और एन दिया गया है 1 ईयर और उसमें बोला है क्वार्टरली, राइट। तो क्वार्टरली मतलब 4 से डिवाइड करेंगे 1 ईयर तो 12 मंथ्स होते हैं, डिवाइड बाय 4 करते हैं तो 3 मंथ्स, तो 3 प्लस 3 प्लस 3 कितनी बार करेंगे हम, 4 टाइम्स करेंगे तो 12 मिलेगा हमें। 3 प्लस 3 प्लस 3 तो 12 मंथ्स होंगे, 3 मंथ्स 3 मंथ्स 3 मंथ्स 3 मंथ्स तो 12 मंथ्स। ओके, तो कितनी बार ऐड किया हमने, 4 टाइम्स, तो answer will be 4 times, right. तो थिंक डिस्कस राइट हमने कर दिया, 4 टाइम्स आंसर आया। Okay, how many times interest will be charge in 1 year, तो 4 times interest will be charge in 1 year. Okay, और इसके बाद हम देखते हैं try this. Okay, try this हम नेक्स्ट टाइम करेंगे।
तो ट्राई दिस का फर्स्ट तो देखते हैं हम, 131 page number है। At the end of find the amount to be paid at the end of 2 years rupees 24% on rupees 2400 at 5% per annum compounded annually, right. तो फर्स्ट वाला करते हैं हम। तो फर्स्ट में क्या क्या दिया गया है, page number 131 है, page number 131 first करते हैं try this T T. P is equal to दिया गया है 2400, R is equal to दिया गया है 5%, N is equal to 2 years है और लिखा गया है एन्युअली, राइट। एन्युअली मतलब पर ईयर, हाफ ईयरली नहीं दिया गया है। तो A is equal to formula क्या है, P one plus R upon hundred raise to N, right. तो P है 2400, 1 प्लस आर, आर कितना है 5, तो five by hundred raise to N, तो 2 ईयर्स है। ओके, यहाँ लिखा है 2 ईयर्स। तो कटिंग करेंगे 20, 21 जा प्लस 1 तो 21, तो 2400 21 बाई 20 स्क्वायर, राइट। तो दोनों का स्क्वायर करेंगे 2400, 21 का स्क्वायर 441, 20 का स्क्वायर 400, तो दोनों जीरो कट हो जाएंगे। फोर सिक्स जा, तो six into four four one कितना आएगा, two six four six, two six four six rupees आएगा उसका अमाउंट, राइट। तो अमाउंट हमेशा पी से ग्रेटर होता है, ये ध्यान में रखने का, पी से ज़्यादा है, राइट। तो हम राइट है। उसके बाद सेकंड जो है वो नेक्स्ट वीडियो में करेंगे हम।